हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो जैसा कि पहले भी बताया था कि बिहार दरोगा में महिलाएँ अभ्यर्थियों के लिए 160 सेंटीमीटर से 155 सेंटीमीटर का जो विरोध हुआ था वो बहुत थोड़ा था और वो भी गांधी मैदान में। इसलिए मैंने बताया था कि इस तरह के विरोध तो संभव नहीं है कि 160 से 155 सरकार आसानी से कर दे, क्योंकि सरकार फ्री में आपको तोहफा नहीं दे सकती है। तो महिलाओं ने इसे जो कि करके दिखाया है और पूरी अखबार जो है सभी में प्राथमिकता से दिया हो। तो क्या है, दरोगा पद के अभ्यर्थियों का जो महिलाओं के हाइट के लिए उन्होंने जाम किया है। तो निश्चित रूप से क्या है पूरी खबर, ये प्रभात खबर की है। तो दरोगा पद की बहाली में महिलाओं की ऊंचाई को 160 सेंटीमीटर से 155 सेंटीमीटर किए जाने की मांग को लेकर महिला अभ्यर्थियों ने हंगामा किया और कारगिल चौक पर बीच सड़क पर बैठकर जाम कर दिया। मामले की जानकारी पाकर टाउन डीएसपी सुरेश प्रसाद वहां पहुंचे, समझा बुझाकर जाम को खत्म करवाने का प्रयास किया, लेकिन अभ्यर्थी नहीं माने और सड़क पर डटे रहे। महिला प्रदर्शनकारी होने के कारण पुलिस ने बल प्रयोग नहीं किया। इसके साथ ही पुलिस की टीम एग्जीबिशन रोड में हुए हंगामा शांत करने में लगी। इनका नतीजा यह हुआ कि दोपहर में करीब चार घंटे तक महिला अभ्यर्थियों ने सड़क जाम रखा। इसके कारण अशोक राजपथ, गांधी मैदान, पटना दानापुर मार्ग की यातायात व्यवस्था काफ़ी खराब हो गई। इसके बाद पुलिस ने महिला अभ्यर्थियों की मांग सरकार तक पहुंचाने का आश्वासन दिया और फिर प्रदर्शनकारी सड़क से हटे। हालांकि इसके कारण लोगों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ा। अभ्यर्थियों ने नहीं कहा कहा कि अगर उन्होंने उनकी मांगें पूरी नहीं हुई तो आंदोलन लगातार जारी रहे। उनका कहना सभी योग्यता रहने के बावजूद ऊंचाई सीमा 160 सेंटीमीटर होने के कारण कई अभ्यर्थी छट जाते हैं। इसकी ऊंचाई की सीमा को 155 सेंटीमीटर किया जाए। तो ये जाम की कुछ तस्वीरें हैं। वाहनों की कतार लगने से बिगड़ी यातायात व्यवस्था। आप गाड़ी भी देख रहे हैं जिस तरह से जाम लगा हुआ, लोगों को काफ़ी परेशानी हुई। लेकिन जिस तरह से सरकार है जो कि को पहले बताया कि आसानी से कोई भी चीज़ नहीं देती, विरोध है जो कि अच्छा, ये विरोध अच्छा रहा, विरोध रहा और इस तरह के जो कि आपको आगे भी विरोध करना पड़ेगा और बहुत पुरजोर तरीके से। और बिन क्योंकि ये जो सरकार है अगर इतनी आसानी से होती तो वो जब शुरुआत में ही बवाल उठाता तो कर देती। सरकार अभी करने के मूड में नहीं है, क्योंकि परीक्षा का डेट भी अब धीरे धीरे समाप्त हो रहा है, तो सरकार किसी तरह टाल जाना चाहती है। लेकिन जितना विरोध होगा तभी संभावनाएं बढ़ेगी, बिना विरोध के वो संभावना बिल्कुल नहीं है, क्योंकि सरकार बिल्कुल करने के मूड में नहीं है। विरोध के दबाव में भले ही कर सके, लेकिन और जो दूसरी अखबार में जो प्रमुखता से छपा है, ये इसमें जो अल्टीमेटम की बात है, ये दैनिक जागरण का है। तो दरोगा भर्ती पात्रता घटाने की मांग को लेकर महिला अभ्यर्थियों ने कारगिल चौक पर जमकर हंगामा प्रदर्शन किया। करीब इसमें डेढ़ घंटे तक वाहनों को रोक रोक कर रखा।
प्रदर्शनकारियों को इंकलाबी नौजवान सभा ने भी अपना समर्थन दिया। आंदोलन मौजूद इनोस के राजीव सचिव सुधीर ने कहा कि बिहार दरोगा नियुक्ति में महिलाओं की लंबाई 160 सेंटीमीटर किया जाना सरकार के उदासीन रवैये को दर्शाता है। दूसरे राज्यों में यह 150 सेंटीमीटर है। महिला अभ्यर्थियों ने राज्य सरकार को 48 घंटे का अल्टीमेटम दिया है। उन्होंने कहा कि अगर इस सरकार इस अवधि में मांग को पूरा नहीं करती तो 16 सितंबर को व्यापक पैमाने पर आंदोलन किया जाएगा। आयशा राज्य सचिव प्रियंका प्रियदर्शी ने कहा, सिर्फ आश्वासन से काम नहीं चलेगा। तो आपने देखा कि किस तरह अड़तालीस घंटे का अल्टीमेटम दिया गया। तो निश्चित रूप से 16 तारीख को जो कि सारे लोग जो भी इसके अभ्यर्थी हैं, अगर सरकार उम्मीद तो कम है, अगर कर देती तो अच्छी बात, लेकिन इतनी आसानी से कभी कभी सरकार ने नहीं मानी है, क्योंकि B P S C C S B के बाहर है ये, क्योंकि कैबिनेट से इसको अप्रूवल लेना पड़ेगा, तभी ये जो कि 160 से 155 सेंटीमीटर हो सकती है। तो निश्चित रूप से अगर 16 सेंटीमीटर 16 तारीख को अगर ज़रूरत है तो आप लोग सारे लोग ये नहीं कि वो सोशल मीडिया पर लगे हुए हैं अपडेट के लिए, तो ये जो सोशल मीडिया का जो अपडेशन है इसी कारण बहुत सारे आंदोलन फैल होते हैं। चौंसठवीं बीपीएससी में जिस तरह गलत प्रश्नों से बीपीएससी जीता, उसका कारण यही है कि बीपीएससी बिल्कुल पर बिल्कुल दबाव नहीं बन बन पाया और यही चाहता भी है आयोग और से लेकर सरकार की लोग हैं जो कि सोशल मीडिया पर बने रहें और इसी तरह जो कि फंसे रहें और मेन जो ग्राउंड पर ना आए। तो जब तक ग्राउंड पर नहीं जाइएगा, जिस तरह ग्राउंड पर गया तो पेपरों ने प्रमुखता सौंपा, फिर मीडिया में, फिर प्रिंट मीडिया से लेकर जो न्यूज़पेपर है टीवी के, उस पर ज़रूर आना चाहिए। और जितनी हाईलाइट मुद्दा होगी, तीन ये तीसरी आंदोलन हो चुकी है और अगली जो भी करना है वो ज़बरदस्त करे, जिससे कि सरकार पर पूरी तरह दबाव और सरकार लाचार हो जाए कि नहीं ये गलत है और अन्य राज्यों में जो कि कम है तो यहाँ भी होनी चाहिए। तो ये ये अच्छा कदम है। मैंने अगला वीडियो में बताया था कि जिस तरह का विरोध रहा उससे कोई फ़ायदा नहीं, लेकिन कल का विरोध है जो कि अच्छा विरोध रहा और इससे भी तगड़ा विरोध है जो कि सोलह, क्योंकि अब समय बचा नहीं है कि आप है जो कि उसको उनको समय दिए। अड़तालीस घंटे का अल्टीमेटम है, ये अच्छी खबर है, लेकिन इसके अगर नहीं मानती सरकार तो एकजुट होकर संख्या बल को बढ़ाना पड़ेगा और पटना में विरोध काफ़ी दर्ज करना पड़ेगा, तभी है जो कि सफलता मिलने की संभावना है, नहीं तो बिल्कुल सरकार बिल्कुल मूड में नहीं है। तो देखना है अब आगे क्या अपडेट के साथ। धन्यवाद।